तो गाइस आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि Drawing Cartoon 2 में अगर आप एनिमेशन वीडियो बनाते हैं तो उस एनिमेशन को आप एक्सपोर्ट कैसे करेंगे, मतलब गैलरी पर आप उस एनिमेशन को सेव कैसे करेंगे। तो आज की इस वीडियो में आपको वही बताने वाला हूँ। तो बहुत भाइयों को प्रॉब्लम हो रही है, वो एनिमेशन वीडियो बनाने के बाद जो है गैलरी पर सेव नहीं कर पाते हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको वही बताने वाला हूँ। तो गाइस अगर आप जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Drawing Cartoon 2 को ओपन कर लेना है एंड ओपन करने के बाद गाइस आप जो भी प्रोजेक्ट आप बनाए हैं उसको अगर आप गैलरी पर सेव करना चाहते हैं तो कैसे सेव करेंगे, चलिए वो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए मैं यहाँ पर आप लोगों को समझाने के लिए मैं यहाँ पर एक छोटा सा एनिमेशन करके रखे हैं, ठीक है। तो इसको मैं सेव करके आपको दिखाने वाला हूँ गैलरी पर। तो गाइस आप सेव कैसे करेंगे गैलरी पर, चलिए वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले आपको ऊपर में थ्री लाइन ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद गाइस आप ऊपर में आपको दो ऑप्शन दिखाई देगा, एक सेव प्रोजेक्ट और एक्सपोर्ट। तो सेव प्रोजेक्ट ऑप्शन पर अगर आप क्लिक करोगे तो Drawing Cartoon 2 एप्लीकेशन में ही जो अपने एनिमेशन बनाया है वो सेव होकर रह जाएगा, ठीक है। तो गैलरी पर ये सेव नहीं होगा। तो गैलरी पर सेव करने के लिए आपको नीचे वाला ऑप्शन आपको चूज़ करना होगा, एक्सपोर्ट वाला ऑप्शन पर। तो जैसे एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो कुछ ऐसा ऑप्शन दिखाई देगा। तो सिंपली से आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद नीचे आपको ओके का ऑप्शन दिखाई देगा। तो सिंपली से आपको ओके ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ओके ऑप्शन पर क्लिक करोगे ये आपके गैलरी पर सेव हो जाएगा। तो इस तरीके से गाइस आपको सेव करना है। बट आपको प्रॉब्लम हो रही है, सेव नहीं हो रही, तो आपको और एक मैं ट्रिक बता देता हूँ। आपको सिंपली सा वीडियो को यहाँ पर प्ले कर लेना है, जो भी एनिमेशन आप बनाओगे उसको प्ले करने के बाद आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर लेना है, जिसे आप क्रोमाटून एप्लीकेशन में करते हैं उस तरीके से आपको करना है। यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करके आपको स्क्रीन रिकॉर्ड एक वीडियो बना लेना है एंड काइन मास्टर पर जाकर उसको एडिट करके आप अच्छे तरीके से एनिमेशन वीडियो बनाकर अपने यूट्यूब चैनल पर पब्लिश कर सकते हैं। तो आप दो तरीके से सेव कर सकते हैं। ओके गाइस, चलिए मैं आपको बैक करके आपको गैलरी पर जाकर आपको दिखा देता हूँ कि वो जो वीडियो मैंने आपको सेव करके दिखाया है वो वीडियो गैलरी पर सेव हुआ है या नहीं हुआ है। तो, तो देखिए गाइस मैं गैलरी पर आ चुका हूँ और जो वीडियो मैंने Drawing Cartoon 2 से सेव किया है वो वीडियो यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो हमको यहाँ पर प्ले करके दिखा देता हूँ। तो आप देखिए मैं यहाँ पर पाँच सेकंड का वीडियो बनाया है, तो यहाँ पर पाँच सेकंड का वीडियो ही दिखाई देगा, थोड़े ना ज़्यादा दिखाई देगा। तो ये देखो गैलरी पर सेव हो चुका है। तो इस तरीके से आप जो है सेव कर सकते हैं Drawing Cartoon 2 का वीडियो अपने गैलरी पर। तो ये था आज का वीडियो। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और ऐसे ही इंटरेस्टिंग और यूजफुल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखिए। तो चलिए गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए बाय।